पारशिवनी रामटेक मार्ग पर बुधवार की रात कोयला ले जा रहा ट्रक क्रमांक एम एच चालीस तीन शून्य चार एक बड़ी ही तेजी से पारशिवनी की ओर जा रहा था। उसी बीच गौना गड्ढा से ट्रक क्रमांक एम एच सत्ताईस बी एस पाँच एक पाँच तीन रेती भरकर जा रहे ट्रक को पालोरा चौक पर टक्कर मार देने से दोनों ट्रक क्षतिग्रस्त होने की घटना बुधवार शाम को हुई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार आमड़ी फाटा की ओर से 16 चक्का ट्रक कोयला लेकर पारशिवनी की ओर जा रहा था। वहीं गौना गटा नदी से रेती भरकर 16 चक्का ट्रक पालोरा फाटे से पारशिवनी की ओर मुड़ते समय अचानक कोयले से भरे ट्रक ने रेती भरे ट्रक से भिड़ जाने से दुर्घटना हुई है, जिसमें दोनों वाहन चालक बाल बाल बच गए। पारशिवनी पुलिस विभाग को घटना की जानकारी मिलते ही पारशिवनी पुलिस निरीक्षक संतोष वैरागड़े ने तुरंत घटनास्थल पर जाकर कार्रवाई करते हुए घटनास्थल से दोनों ट्रक को हटाकर आगे की कार्रवाई की। पारशिवनी के आसपास पेंच नदी, कनान नदी होने से यहां से बड़े पैमाने पर रेती तस्करी, नदी से रेती चोरी कर बेधड़क ले जाया जा रहा है। वहीं रात दिन रेत चुराकर बेचने का अवैध काम बड़े धड़ल्ले से किया जा रहा है, जहां रोजाना ओवरलोड रेती की ढुलाई हो रही है। रेती चोरी में नेताओं का आश्रय होने से यहां की नदियों से बड़े पैमाने पर रेती चोरी की जा रही है। यहाँ पर किसी भी अधिकारी के द्वारा रेती चोरी की रोकथाम के लिए कार्रवाई नहीं होने से धड़ल्ले से नदी से रेती चोरी कर उसके आसपास तथा अन्य जिलों में धुलाई कर बेची जा रही है। तहसीलदार, पुलिस विभाग, एसडीओ रामटेक, उप विभागीय पुलिस अधिकारी के हाथों यह दर्शाता है कि रेती चोरी करने वालों को आश्रय मिलने से ही सुबह से रात तक रेती की चोरी को बढ़ावा मिल रहा है, जिसमें आर्थिक लेन देन होने की बात शहर में की जा रही है। पुलिस विभाग आंखें मूंदकर चुपचाप है। वहीं महसूल वहीं महसूल विभाग अपनी और इन अवैध रेती चोरों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करने से रेती चोरी को बढ़ावा दे रहे हैं। रेती चोरी करने वाले बाहरी जिलों में ओवरलोड रेती भरकर यहां से ले जाकर भेज रहे हैं, जिससे महसूल विभाग का भारी नुकसान होते हुए भी महसूल विभाग अवैध रेती चोरी होते हुए भी कार्रवाई नहीं करने से अधिकारियों पर संदेह जताया जा रहा है। इस अवैध धंधे में मिली भगत होने की बात नागरिकों द्वारा की जा रही है। रेती चोरी होने से नदियों को उजाड़ा जा रहा है, जिससे पर्यावरण को बड़े पैमाने पर नुकसान हो रहा है। नागरिकों द्वारा अवैध रेती चोरी करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की मांग की जा रही है। INBCN News के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।